Hello dear students, how are you? I hope you will be fine and okay. तो आज हम इस वीडियो में क्लास फोर्थ social science का चैप्टर नंबर 18 और rights and duties cover करेंगे। तो ये हमारी question answer revision series चल रही है। तो इस वीडियो में हम क्या-क्या लर्न करने वाले हैं। सबसे पहले गेट सेट आ जाता है, इसमें क्या है, read the following, write R if it is your right, write D if it is your duty. तो हमने लाइनें रीड करनी है, उसमें देखना है अगर हमारा राइट बनता है तो आर लिख देनी है, अगर ड्यूटी बनती है ठीक है तो उसके लिए हमने डी लिख देनी है। उसके बाद Checkpoint आ जाता है, fill in the blanks, A part tick the correct, B part write true और फॉल्स आ जाता है, C part answer these question, D part think and answer, उसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा Question answer. इन सभी को हम इस वीडियो में अंडरस्टैंड करेंगे और लर्न करेंगे। इसके अलावा मैंने सभी चैप्टर की वीडियो बनाई हुई है, एक्सप्लेनेशन की अलग से है और Question answer की अलग से है। उन सभी का link आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हो, अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आप उनको देख सकते हो। Now let us start this video.
पहले तो read the following, write R if it is your right. कहता है कि ये आर लिखना है अगर ये आपका राइट है, अधिकार है। Write D if it is your duty, अगर डी लिखना है अगर ये आपकी ड्यूटी है, कर्तव्य है। ठीक है, तो ये फर्स्ट आ गया, कहता है कि टू गेट हेल्दी फूड, ठीक है, तो स्वस्थ भोजन प्राप्त करना ये हमारा राइट है। ठीक है, तो सेकंड बी आ गया इसका, फर्स्ट का बी नॉट वेस्ट फूड, तो हमें भोजन वेस्ट नहीं करना चाहिए, तो ये हमारी ड्यूटी बनती है। ठीक है, हमारा कर्तव्य बनता है। तो सेकंड आ गया to keep the school clean, ठीक है, तो विद्यालय को स्वच्छ रखना, ठीक है, तो ये हमारी ड्यूटी है। तो टू गो टू स्कूल, ठीक है, स्कूल जाना ये हमारे, हमारा सभी का अधिकार है कि सारे देश के सारे बच्चे स्कूल जाने चाहिए, ये हमारा अधिकार है। थर्ड का ये आ गया टू प्ले, तो कहता है कि टू प्ले, तो, अ, खेलना, ठीक है, ठीक है, तो बच्चे ग्राउंड में जाते हैं खेलते हैं, तो उन सभी का अधिकार है, वे खेल सकते हैं। टू प्ले फेयर, तो निष्पक्ष खेलना, ठीक है, तो ये हमारी ड्यूटी बनती है कि यहाँ पे हम ग्राउंड में चले गए हैं, ठीक है, तो वहाँ पे हम निष्पक्ष होके खेलना चाहिए, हारे चाहे जीते। ठीक है, फोर्थ आ गया, कहता है कि ये not to use words that hurt others, ठीक है, उन शब्दों का उपयोग नहीं करना चाहिए दूसरों को हर्ट करते हैं, अ, दुख पहुंचाते हैं, तो ये हमारी ड्यूटी कर्तव्य है। ठीक है, ड्यूटी है हमारी, ठीक है, कि हमें इस तरह के वर्ड नहीं यूज़ करने चाहिए दूसरों को दुख पहुंचाए। अ, बी आ गया to say what you thinks, ठीक है, to say what you think, तो वह कहना जो आप कहना चाहते हो।
ठीक है, जो आपके मन में है, ठीक है, कहना, अपने विचारों को कहना, ठीक है, तो ये हमारा राइट है, ठीक है, हम अपने विचारों को व्यक्त कर सकते हैं, बता सकते हैं। Checkpoint इधर भी आते हैं, तो फिल इन दी ब्लैंक्स की फॉर्म में है Checkpoint. तो फर्स्ट आ गया, कहता है कि the dash day is celebrated on twenty six January, तो answer will be Republic Day, ठीक है, तो रिपब्लिक डे जो होता है वो 26 जनवरी को मनाया जाता है, गण गणतंत्र दिवस 26 जनवरी को मनाया जाता है। तो मैं आंसर ही बोलूँगा, टाइम ज़्यादा नहीं लूँगा इस वीडियो में। कहता है कि the fundamental rights are six in numbers, ठीक है, fundamental rights are six in numbers, तो आंसर हमारा सिक्स हो जाएगा। कहता है कि मौलिक अधिकार संख्या में छः हैं, मौलिक अधिकार संख्या में छः हैं। The right to freedom, the right to freedom allow citizens to travel what whether they want, wherever होता है कहीं भी, ठीक है, वेयर एवर का मीनिंग होता है कहीं भी, they want, ठीक है, तो आंसर के फ्रीडम आ गया इसमें हमारा, ठीक है। तो कहता है कि स्वतंत्रता का अधिकार नागरिकों को अपनी इच्छा अनुसार यात्रा करने की अनुमति देता है, ठीक है, स्वतंत्रता का जो अधिकार है ना, तो हमारे देश में कोई भी कहीं पे भी जाके घूम सकता है, कहीं भी जा सकता है, कहीं पे भी रह सकता है, ठीक है। फोर्थ आ गया children who are less than fourteen years of age can not vote work, ठीक है, तो फिर से देखो, the children who are less than fourteen years of age can not work, चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चे काम नहीं कर सकते, तो आंसर will be a fourteen. The minorities, the minorities are people who are less in number, तो माइनॉरिटीज वह होते हैं लोग जो आ, संख्या में कम होते हैं, ठीक है, तो अल्पसंख्यक वह लोग होते हैं जो संख्या में कम होते हैं, तो माइनॉरिटीज को माइनॉरिटीज को क्या हम बोलते हैं, अल्पसंख्यक, जिनकी संख्या देश में कम होती है। तो read and answer, read and answer, tick the correct आ गया हमारे पास। पहला है which country has the longest written constitution, ठीक है, किस देश में सबसे लंबा लिखित संविधान है, इंडिया, ठीक है, इंडिया का संविधान सबसे लंबा लिखित संविधान है। In which year India became a republic, ठीक है, कहता है कि भारत किस वर्ष में एक गणतंत्र बना था, ठीक है, गणतंत्र रिपब्लिक होता है गणतंत्र, नाइनटीन फिफ्टीन, ठीक है, तो नाइनटीन फिफ्टी आ गया हमारा आंसर।
ठीक है, 1950 में। Children in age group should be given free education, ठीक है, तो कहता है कि children in which age group should be given free education, तो किस आयु वर्ग के बच्चों को मुफ्त शिक्षा दी जानी चाहिए? तो बी आ गया 14 टू 16 इयर्स, ठीक है, 6 वर्ष से 14 वर्ष के बच्चों को फ्री शिक्षा प्रोवाइड की जाती है, गवर्नमेंट की तरफ से भी ये रूल है। तो 4 आ गया, व्हाट आर डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स, ठीक है, दिशा निर्देशक सिद्धांत क्या है? तो डी आ जाएगा इसका आंसर, गाइडलाइंस, ठीक है, दिशा निर्देश जिसको बोल देते हैं, गाइडलाइंस दिशा निर्देश। नाउ नेक्स्ट आ गया हमारा ट्रू फॉल्स। तो इन और fundamental rights are denied, if our fundamental rights are denied we can move court, तो आंसर will be a true. तो इसको समझ लो पहले क्या कहता है, इसका मीनिंग हो गया, अ, यदि हमारे मौलिक अधिकारों का, अ, आ, मौलिक अधिकारों को अस्वीकार किया जाता है, ठीक है, उनको डिनाई किया जाता है, मानने से इनकार कर दिया जाता है, तो वी कैन मूव कोर्ट, तो हम कोर्ट में जा सकते हैं। तो हमारा आंसर विल बी a true. All Indian citizens are equal, तो भारतीय के सभी नागरिक समान है, ठीक है, तो आंसर विल बी ट्रू। कहता है कि third, the constitution allows the rich to exploit the poor, कहता है कि संविधान एक्सप्लॉइट होता है शोषण करना, तो संविधान अमीरों को गरीबों का शोषण करने की अनुमति देता है, तो फॉल्स हो जाएगा, नहीं संविधान में ऐसा कोई नहीं है, तो संविधान ने तो सबको एक समान माना है। तो फोर्थ आ गया, कहता है कि it is our fundamental duty to keep our surrounding clean, कहता है कि it is our fundamental duty to keep our surroundings clean. Surrounding होता है चौगिर्दा, च-, हमारे आ-, चारों तरफ वाला वातावरण। कहता है कि हमें आसपास के वातावरण को स्वच्छ रखना हमारा मौलिक अधिकार है, तो हमारे आसपास का जो वातावरण है उसको स्वच्छ रखना, साफ सुथरा रखना हमारा मौलिक कर्तव्य है, ठीक है। तो फंडामेंटल ड्यूटीज है ये, याद रखना, फंडामेंटल ड्यूटीज है, तो ये ट्रू हो जाएगा, यस हमारा ये मौलिक कर्तव्य ही है कि हमारे जो चारों तरफ एरिया है उसको साफ सुथरा हमें रखना चाहिए, स्कूल को साफ सुथरा रखना चाहिए। सी आ गया, व्हाट इज कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है, तो आंसर आ गया सी में question answer आ जाते हैं। तो पहला आ गया व्हाट इज कॉन्स्टिट्यूशन, तो संविधान क्या है, आंसर आ गया the set of rules according to which the government governs the country is called constitutions. कहता है कि the set of rules according to which the government governs the country is called constitutions. Uh, नियम जिनके अनुसार, नियम जिनके अनुसार सरकार देश पर शासन करती है, ठीक है, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन बोल देते हैं, संविधान। संविधान एक इस तरह की दस्तावेज है जिसके बीच में जो लिखा हुआ है उसी के अकॉर्डिंग हमारा देश चलता है। संविधान एक रिटर्न बुक होती है जिसमें रूल रेगुलेशन सारा कुछ लिखा हुआ है। प्रधानमंत्री कैसा चुना जाएगा, प्रेसिडेंट कैसे चुना जाएगा, सुप्रीम कोर्ट के जज कैसे बनेंगे, न्याय के संबंधी सारा कुछ उसी के अकॉर्डिंग ही हमारा देश चलता है। तो सभी देश इसी तरह ही चलते हैं, सभी देश का अपना अपना संविधान होता है, उसके अकॉर्डिंग वह चलते हैं। तो what are fundamental rights, list them. तो कहता है कि what are fundamental rights, list them, कहता है कि मौलिक अधिकार क्या है उनकी सूची बनाए। और constitution gives every citizen some basic rights, these are called fundamental rights. तो मैंने इसके बारे में भी बता दिया। तो कहता है कि आ, हमारा संविधान प्रत्येक नागरिक को कुछ बुनियादी अधिकार देता है जिन्हें मौलिक अधिकार कहा जाता है। और constitution give every citizen some basic rights that are called fundamental rights. तो हमारा संविधान प्रत्येक नागरिक को कुछ बुनियादी अधिकार देता है जिन्हें हम मौलिक अधिकार कहते हैं। तो नंबर वन आ गया समानता, राइट टू इक्वलिटी, समानता का अधिकार जिसको बोल देते हैं। Right to equality, right to freedom, स्वतंत्रता का अधिकार, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, तो शोषण के खिलाफ अधिकार, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन शोषण के खिलाफ अधिकार, right to freedom of religion, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, right to free right to freedom of religion होता है धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, कोई भी व्यक्ति कोई भी धर्म अपना सकता है। Culture and educational rights, cultural and educational right, cultural होता है सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार, cultural and educational rights, rights to constitutional remedies, right to constitutional remedies, स्व संवैधानिक उपचार का अधिकार, संवैधानिक उपचार का अधिकार, क्या बोलेंगे इसको, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड कहता है कि what are three fundamental duties mention in our constitution. हमारे संविधान में लिखित किसी तीन मौलिक कर्तव्यों के बारे में बताना है हमने, ठीक है। तो हमारे संविधान में उल्लेखित किन्हीं तीन मौलिक कर्तव्यों को लिखें, ठीक है।
तो द ये क्वेश्चन में से ही है, देखो यहाँ से three three fundamental duties mention in our constitution are, ठीक है, तो सारा वहीं से आ गया कि हमारे संविधान में उल्लेखित तीन मौलिक कर्तव्य हैं, ठीक है। ड्यूटीज होती है कर्तव्य, कौन कौन से है? We must take care of public property, we must take care of public property. तो कहता है कि हमें सार्वजनिक संपत्ति का ध्यान रखना चाहिए। Parents must send their children to school, तो माता पिता को अपने बच्चों को स्कूल भेजना चाहिए। Parents must send their children to school. We must take care of environment, तो हमें पर्यावरण का ध्यान रखना चाहिए, हमें पर्यावरण का ध्यान रखना चाहिए।
फोर्थ कहता है कि व्हाट आर डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स, तो दिशा निर्देशक सिद्धांत क्या है, राइट एनी टू, तो कोई भी दो लिखो। आंसर आ गया the list of some guidelines for the government to ensure the welfare of the people are called directive principles. कहता है कि सरकार द्वारा लोगों के कल्याण को सुनिश्चित करने के लिए कुछ दिशा निर्देशों की सूची को दिशा निर्देशित सिद्धांत बोलते हैं, ठीक है। फिर से देखो, कहता है कि सरकार द्वारा लोगों के कल्याण को सुनिश्चित करने के लिए कुछ दिशा निर्देशों की सूची को डायरेक्टिव प्रिंसिपल बोल देते हैं, ठीक है, क्लियर है। तो the list of some guidelines for the government to ensure the welfare of the people are called directive principles. तो दो आ गए, इसमें से कौन कौन से? फर्स्ट आ गया every child goes to school, हर बच्चा स्कूल जाता है, ठीक है, तो हर बच्चे का अधिकार है कि वह स्कूल जाए, ठीक है, तो ये गवर्नमेंट ने भी देखना होता है, ठीक है, गवर्नमेंट स्कूल के टीचर की जिम्मेदारी होती है ये बच्चों को लेके आना उस एरिया के जो स्कूल में नहीं जाते। सेकंड आ गया पीपल है प्रॉपर लिविंग कंडीशन, तो लोगों के पास रहने की उचित स्थिति है, ठीक है, तो देखना होता है कि लोगों के पास घर है, रहने के लिए सारा कुछ है या नहीं है, सुविधाएँ देखनी होती है, तो ये भी गवर्नमेंट ने प्रोवाइड करनी होती है।
तो डी आ गया थिंक एंड आंसर, तो थिंक एंड आंसर सोचो और जवाब दो में कहता है कि millions of small children in India works in shops, in factories and houses, is it allow by the law? Do you think these children know about their fundamental rights? Can you consider the people who employ small children as a good citizen? कहता है कि भारत में लाखों छोटे बच्चे, ठीक है, दुकानों पर, कारखानों में और घरों में काम करते हैं, क्या कानून द्वारा इनकी अनुमति है? क्या आपको लगता है कि ये बच्चे अपने मौलिक अधिकारों के बारे में जानते हैं? क्या हम छोटे बच्चों को रोजगार देने वाले लोगों को अच्छा
नागरिक मानते हैं? तो हर क्वेश्चन का मैंने सिंपल लैंग्वेज में आंसर दिया है। देखो पहले का आंसर देखो, तो कहता है कि भारत में लाखों लोग छोटे बच्चे कारखानों में और घरों में काम करते हैं, ठीक है, क्या कानून द्वारा इनको अनुमति है? नो। तो आंसर आ गया, पहले क्वेश्चन का आंसर मैंने क्लियर किया है यहाँ तक, पहली स्टेटमेंट क्लियर कर दी है। No it is not allowed by the law, ठीक है, तो कहता है कि यह कानून कानून द्वारा अनुमति नहीं है, नहीं यह कानून द्वारा अनुमति नहीं है, तो कोई भी कानून ने अनुमति नहीं दी कि छोटे बच्चों के काम करवाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, do you think these children know about their fundamental rights? तो ये कहता है कि क्या वह बच्चे अपने फंडामेंटल राइट्स को जानते हैं? नहीं, no these children do not know about their fundamental rights, नहीं ये बच्चे अपने मौलिक अधिकारों के बारे में नहीं जानते। तो नेक्स्ट लास्ट आ गई स्टेटमेंट, उसको भी क्लियर कर लेते हैं। Can we consider the people who employed small children as a good citizen? तो कहता है कि क्या हम छोटे बच्चों को रोजगार देने वाले लोगों को अच्छा नागरिक मान सकते हैं? No, they are not good citizen, नहीं वह गुड सिटीजन नहीं है, क्योंकि वह फंडामेंटल राइट्स को नहीं मान मान रहे हैं, ठीक है, इस प्रकार वह अच्छे नागरिक नहीं हो सकते। एक्स्ट्रा क्वेश्चन आ गए, कहता है कि कि who is called the architect of Indian constitution? तो भारतीय संविधान का वास्तुकार किसे कहा जाता है? तो आंसर आ गया डॉक्टर बी आर अंबेडकर। तो भारतीय संविधान का वास्तुकार बी आर अंबेडकर को बोला जाता है क्योंकि उन्होंने संविधान लिखा था। व्हाट आर फंडामेंटल राइट्स? तो फंडामेंटल राइट्स क्या है? कहता है कि the basic right given to all citizen are called fundamental rights. The basic right given to all citizens are called fundamental rights. तो सभी भारतीय नागरिकों को दिए गए मूल अधिकार मौलिक अधिकार कहलाते हैं। तो what are directive principle? Directive principle क्या होते हैं? कहता है कि और constitution list some guidelines for the government, these are called directive principle. तो हमारा संविधान सरकार के लिए कुछ दिशा निर्देशों को सूचीबद्ध करता है, इसी को डायरेक्टिव प्रिंसिपल बोलते। चैप्टर नाइन।
इसी के साथ हमारी ये वीडियो कंप्लीट होती है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन प्रेस कर देना ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। Thanks for watching this video.